दोस्तों, मेरे अल्सरेटिव कोलाइटिस को मैंने पूरी तरह से कैसे ठीक किया, इसके ऊपर अलग-अलग पहलुओं पर मैं वीडियो बनाए हैं, मैं बना रहा हूँ। और काफ़ी वीडियो के नीचे मैंने कमेंट्स देखी कि कुछ लोग मुझे कह रहे हैं कि जो अल्सरेटिव कोलाइटिस को ठीक करने के लिए प्राणायाम आप करते थे, वो प्राणायाम आप कैसे करते थे, उसके ऊपर एक डिटेल में वीडियो बना दीजिएगा। और आज आप देख रहे हो दोस्तों, उसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ बहुत डिटेल में मैं कैसे करता था प्राणायाम, कौन से प्राणायाम करता था और क्या सावधानियाँ बरतता था, ये सारी बातें डिटेल्स में आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा। अल्सरेटिव कोलाइटिस को ठीक करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, देखिए दोस्तों, जो मैंने अनुभव किया है सबसे इंपॉर्टेंट तो डॉक्टर की सलाह ली मैंने प्रॉपरली, और जल्दी सलाह नहीं ली मैंने डॉक्टर की, क्योंकि मुझे पता ही नहीं था कि ये अल्सरेटिव कोलाइटिस है। सही डॉक्टर के पास, गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट के पास मैं नहीं गया बहुत जल्दी से, जिसकी वजह से टेस्ट बहुत लेट हुई, जो कि बहुत जल्दी होनी चाहिए थी। जब पेट में दर्द होता था या जब मैं फ्रेश होने के लिए जाता था तो थोड़ा बहुत ब्लीडिंग होती थी, आ, तो मैं जब नॉर्मल डॉक्टर के पास जाता था तो वो एसिडिटी की या पेन किलर की दवाई मुझे दे देते थे। लेकिन जब मैं गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट के पास गया तब जाके सही तरीके से टेस्ट हो पाई। आ, वो मेडिसिन मैंने ली, एलोपैथिक की मेडिसिन मैंने ज़्यादा नहीं ली, शुरू में इसे कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है, और आहिस्ता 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 उसे कम कर दिए। बहुत सारे लोग जो है एलोपैथिक की दवा एक तो लेते ही नहीं है। देखिए, अगर दर्द कम है, तकलीफें कम है तो ठीक है, आयुर्वेदिक पे आप डिपेंड रह सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा तकलीफें हो रही है तो आपको एलोपैथिक की मेडिसिन लेनी चाहिए, ऐसे मेरा मानना है। ओके, और वो भी मैंने लाइफ टाइम मुझे लेनी नहीं थी, क्योंकि एलोपैथिक की मेडिसिन जो है दोस्तों जितना इफेक्ट करती है उतना साइड इफेक्ट भी करती है, और एलोपैथी में इसका इलाज नहीं है। आपको ज़िंदगी भर मेडिसिन खाने की सलाह दी जाती है, और उसके बाद भी मैं बताऊं आपको, उसके बावजूद ये ठीक नहीं होता है। बाद में दवाई की आदत हो जाती है शरीर को, और हमारा हमारी दिनचर्या अगर ठीक नहीं है तो फिर से तकलीफें बढ़नी शुरू हो जाती है। फिर फाइनली वो ऑपरेशन करने की सलाह देते हैं, हमारी आंत को निकालने की। और मेरे अल्सरेटिव कोलाइटिस के वीडियोस में अगर आप देखोगे, कुछ कमेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने मुझे कहा क्वेश्चन ने कि हमने सर्जरी करवा ली है, जो आंत है वो निकाल दी है और बाद में पाउच बिठा दिया है, वो पाउच बिठा देते हैं पेट में, और उसके बावजूद भी क्या पेशेंट ठीक हो जाता है? नहीं। बाद में जो समस्याएं मेरे साथ जो पेशेंट ने शेयर की वो ये, वो कहते हैं कि अब भी तकलीफ हो रही है, क्योंकि वो मैंने हमने फिर से जब डॉक्टर से चेकअप कराया तो डॉक्टर कह रहे हैं वो पाउच जो अभी श्रिंक हो गया है, तो स्टूल पास होने में प्रॉब्लम आ रही है, दिक्कत आ रही है, तो उसका जो मुंह है वो थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा।
आप समझ सकते हो दोस्तों। और सर्जरी करने के लिए वगैरह बहुत ज़्यादा खर्चा आता है। आ, इसके ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियो देखे थे और एक वीडियो में तभी मैंने ये बात जान ली थी। एक व्यक्ति ने कहा था उस वीडियो में कि ऑपरेशन करना, करने की सलाह देते हैं, आंत को निकाल देते हैं और उसके बावजूद वो ठीक नहीं होता। और आज मैं जब वो लोगों के कमेंट्स पढ़ता हूँ, वो पेशेंट के कमेंट्स पढ़ता हूँ, तो अपने आप को बड़ा सौभाग्यशाली मानता हूँ कि मैं ज़िंदगी भर मैंने एलोपैथिक की मेडिसिन पर डिपेंड रहने का डिसीज़न नहीं लिया मैंने। ये शुरू में लेनी चाहिए, अगर बहुत तकलीफ होती है तो करेगा क्या इंसान, बहुत ज़रूरी है वो भी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो गलत है। वो डॉक्टर अगर मुझे नहीं मिलते गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट तो मेरी समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती। मतलब मैं आपको बता नहीं सकता हूँ मुझे कितनी तकलीफ हो रही थी उस वक्त। तो वो ज़रूरी है, वो मैंने लिया। फिर मैंने काफ़ी आयुर्वेदिक डॉक्टरों से सलाह ली, आयुर्वेदिक मेडिसिन आपने ली या नहीं ली, बहुत सारे सवाल लोग मुझे पूछते हैं। मैंने एक दो डॉक्टरों से सलाह ली, मेडिसिन ट्राई किया, लेकिन मुझे वो सूट नहीं हुई। लेकिन उन्होंने जो मुझे डाइट बताया ना, वो अमेजिंग डाइट, मुझे पूरी तरह से समझ में आ गया था मुझे क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, ऐसी कौन सी चीज़ें हैं, फ्रूट्स है, जूस है, जो अल्सरेटिव कोलाइटिस को ठीक करने में औषधि का काम करते हैं। वो सारी बातें मैं रेगुलर फॉलो करता था। तो पहला है डॉक्टर की सलाह, दूसरा है, और दोस्तों अगर आपको आयुर्वेदिक की कोई दवा सूट होती है तो जरूर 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 ट्राई करना। मैं ये कभी नहीं कहता हूँ कि आयुर्वेदिक की ये जो है मेडिसिन मत लो, जरूर लो अगर आपको सूट होती है, अगर आपको बेनिफिट मिलता है तो, क्योंकि आयुर्वेदिक से, आयुर्वेदिक मेडिसिन से कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। मतलब क्योंकि आयुर्वेदिक मेडिसिन से क्या होता है दोस्तों, अगर आप प्रॉपर डाइट फॉलो नहीं कर रहे हैं ना, तो वो भी थोड़ा सा उसे मैनेज वो कर लेती है आयुर्वेदिक मेडिसिन। तो प्रॉपर डाइट, दूसरा दूसरा पॉइंट है प्रॉपर डाइट। और तीसरा सबसे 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 इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और वो है स्ट्रेस फ्री माइंड। अगर आपके माइंड को आप स्ट्रेस फ्री नहीं रखते हो तो दवाई भी ठीक से असर नहीं करती है, चाहे वो फिर आयुर्वेदिक दवाई हो या एलोपैथिक दवाई हो, वो भी ठीक से असर नहीं करते, बीमारी दूर नहीं होती है। तो आ, मेरे माइंड पावर के मैं प्रोग्राम लेता हूँ और इस विषय पे मैंने काफ़ी काफ़ी कुछ पढ़ा है, अभी भी पढ़ते रहता हूँ, अभ्यास करते रहता हूँ और प्रैक्टिकल करवाता हूँ लोगों से। तो मुझे पता है कि स्ट्रेस फ्री माइंड रखना कितना इंपॉर्टेंट है। और स्ट्रेस फ्री माइंड रखने के लिए फिर ऐसा नहीं होता है ना तुरंत, काफ़ी लोग बोलते हैं सर स्ट्रेस फ्री माइंड कैसे रखूँ मैं, तो सिर्फ ये बोलने से कि भाई अपना आपका माइंड स्ट्रेस फ्री रखिएगा, और वो इंसान भी बोलेगा अच्छा ठीक है मेरा माइंड अब मैं स्ट्रेस फ्री रखता हूँ, अब मुझे टेंशन नहीं लेना है। इतना बोलने से क्या माइंड स्ट्रेस फ्री हो जाता है? नो, इतना बोलने से माइंड स्ट्रेस फ्री नहीं होता है। कि अल्सरेटिव कोलाइटिस में क्या होता है ना, जो तकलीफों से हम गुजरते हैं उससे स्ट्रेस और ज़्यादा बढ़ता है, और स्ट्रेस और ज़्यादा बढ़ने से तकलीफें और ज़्यादा बढ़ती है। ये विशियस साइकिल चलते रहता है, है ना। ये जो साइकिल है इससे हमें स्टॉप करना पड़ेगा। तो प्रॉपर तरीका क्या है माइंड को स्ट्रेस फ्री रखने का? मैं कौन से तरीके अपनाता था? जैसे मैं पॉजिटिव किताबें पढ़ता था, उसके बाद मैं विजुअलाइजेशन करता था एंड प्राणायाम मैं करता था।
कौन सी कौन सी पॉजिटिव किताबें मैं पढ़ता था दोस्तों, उसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बनाई है। दूसरा, मैं किस प्रकार से विजुअलाइजेशन करता था उसके ऊपर भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाई है। विजुअलाइजेशन करना बहुत बहुत ज़रूरी है दोस्तों। Our mind and body can not differentiate between reality and imagination. जो इमेजिनेशन आप करोगे वैसे आपकी बॉडी जो है मानना शुरू कर देती है और वैसे बदलाव उसमें आने शुरू हो जाते हैं। जैसे इमली का अचार का अगर आप जस्ट इमेजिन करते हो इन चीज़ों को तो पानी आता है ना मुंह में से, सामने वो चीज़ें हो या ना हो, उसी तरह से वो विजुअलाइजेशन होता है कि मेरा शरीर स्वस्थ है, मेरा शरीर दुनिया का सबसे स्वस्थ शरीर है। ऐसा अगर आप विजुअलाइज करते हो हर रोज, एक रोज नहीं, बहुत डिटेल में वो प्रोसेस है, उसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है, उसकी लिंक आपको मैं ऊपर आई बटन पे दे दूंगा या नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी। तो विजुअलाइजेशन और तीसरा है प्राणायाम। प्राणायाम भी करना बहुत जरूरी है। मैं प्राणायाम करता था, विजुअलाइजेशन करता था, प्रॉपर डाइट फॉलो करता था। तो चलिए प्राणायाम, ये वीडियो जो है प्राणायाम से संबंधित है। तो सबसे पहले प्राणायाम की बात करते हैं दोस्तों। प्राणायाम की ओर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं yoga के बारे में। योगासन, बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि सर आप कौन सा योगासन करते थे, कौन सा योगासन करना चाहिए अल्सरेटिव कोलाइटिस में। देखिए मेरा अनुभव मैं आपको बता दूं, अल्सरेटिव कोलाइटिस के लिए कौन से सही योगासन है, कौन से कौन से योगासन करने चाहिए, इससे संबंधित मैंने रामदेव बाबा से yoga सीखा और भी कुछ लोग हैं जिनसे मैंने yoga सीखा। मैं यूट्यूब पे मैंने बहुत सारे yoga से संबंधित वीडियोस देखे एंड जब मैंने yoga करना शुरू किया तो मुझे तकलीफ होने लगी, पेट में और ज़्यादा दर्द होने लगता था मुझे, और इस वजह से मैंने yoga पूरी तरह से स्टॉप कर दिया और पूरा फोकस जो है मैंने प्राणायाम पे करना शुरू किया। हाँ, थोड़ा बहुत सूर्य नमस्कार मैं करता था, लेकिन पूरा फोकस जो मैंने शिफ्ट किया दोस्तों प्राणायाम के ऊपर। तो प्राणायाम में सबसे पहले मैं क्या करता था दोस्तों, डीप ब्रीदिंग। अब डीप ब्रीदिंग क्या होती है और किस तरह से उसे करना चाहिए, मतलब गहरी सांसों का प्रयोग, इसे कैसे करते हैं, क्या सावधानी हमें बरतनी है, वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले डीप ब्रीदिंग के क्या बेनिफिट्स होते हैं वो मैं आपको बता दूं। देखिए दोस्तों, जब आप गहरी सांसें लेते हो तो हमारे शरीर में ऑक्सीजन का लेवल बढ़ जाता है और जैसे ऑक्सीजन का लेवल बढ़ जाता है तो आपका तनाव कम हो जाता है। तनाव कम होता है तो उससे और एक बेनिफिट होता है, अम्लता जो है हमारे शरीर में वो कम हो जाती है और एसिडिटी की प्रॉब्लम आपकी कम होने लगती है, रिमूव होने लगती है। क्योंकि जब हम स्ट्रेस लेते हैं ना तो अम्लता बढ़ती है हमारे शरीर में, जिससे एसिडिटी की प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ती है और एसिडिटी की वजह से तो यूसी में, अल्सरेटिव कोलाइटिस में बहुत तकलीफ होती है। तो समझ में आ रहा है आपको, जब आपका ऑक्सीजन लेवल बढ़ता है गहरी सांस लेने से, कम से कम 3-4 मिनट हर व्यक्ति ने गहरी सांसों का प्रयोग करना चाहिए। 3 से 4 मिनट तो कम से कम दिन में एक बार तो कम से कम इतना तो करिएगा।
क्योंकि हम जनरली अब उतनी वैसी डीप साँसें नहीं लेते जैसी लेनी चाहिए, क्योंकि तनाव है। जैसे जैसे तनाव बढ़ता है आपका सांसों का स्पीड भी बढ़ता है, और गुस्से में तो सांसों का स्पीड कितना बढ़ जाता है आप देख सकते हो, आपने अनुभव किया होगा। फिर ना तो हम हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन का इंटेक कर पाते हैं और ना ही हंड्रेड परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड और जो दूषित है उनका हम आउटटेक कर पाते हैं। और इसलिए डीप ब्रीदिंग करना बहुत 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 ज़रूरी है। तो इससे तो, और उसके बाद जब ऑक्सीजन का लेवल बढ़ जाता है हमारे शरीर में तो एनर्जेटिक हम फील करना शुरू कर देते हैं, थकान हमारी कम होनी शुरू हो जाती है। अल्सरेटिव कोलाइटिस में बहुत डाउन फील होता है, थका हुआ महसूस होता है, तो डीप ब्रीदिंग उसके ऊपर सबसे सबसे बेहतरीन इलाज है। और भी बहुत सारे इलाज है, उसमें ये एक है डीप ब्रीदिंग। उसके बाद डीप ब्रीदिंग करने से दोस्तों हमारे शरीर में एंडोर्फिन नाम का जो हार्मोन्स है वो ज़्यादा रिलीज होता है, जो एक नेचुरल पेन किलर का काम करता है। नेचुरली पेन किलर है वो, कोई बाहर से पेन किलर दवा लेने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि अल्सरेटिव कोलाइटिस में दर्द भी बहुत होता है। तो ये डीप ब्रीदिंग से यह एक अमेजिंग बेनिफिट होता है। तो अब मैं आपको बता दूं डीप ब्रीदिंग करते कैसे है, इसका एक प्रॉपर प्रोसेस है दोस्तों। क्या करना है आपको, एक हाथ अपने छाती पे रखना है, चेस्ट पे रखना है एक हाथ, और दूसरा हाथ आपको पेट पे रखना है इस तरह से। वीडियो में शायद आपको दूसरा हाथ मेरा ठीक से दिखाई नहीं देता होगा। इस तरह से आपको एक हाथ छाती पे और एक हाथ पेट पे रखना है और साँसें लेनी है पेट भर के। पेट भर के साँसें लीजिएगा। आप एक बार ले सकते हो या तीन चार स्ट्रोक में आप ले सकते हो। और जब आप पेट भर के साँसें लेते हैं तो पेट आगे आना चाहिए, और जैसे पेट आगे आता है तो आपका जो हाथ है ना, पेट पे रखा हुआ हाथ, वो छाती के हाथ से थोड़ा ऊपर आना चाहिए, थोड़ा सा ऊपर वो आना चाहिए, मतलब वो सही है, सही तरीका है। तो पेट भर के सांस लेना है। एक तो एक स्ट्रोक में आप ले लो अगर ले सकते हो, नहीं तो दो चार पांच स्ट्रोक आप ले सकते हो, जैसे मैं लेता हूं, सिर्फ लेना है। इस तरह से साँसें भर लीजिए पूरी तरह से अपने पेट में, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता सांसों को छोड़ना है। और फिर जब आप सांसों को छोड़ते हो तो जो पेट पे आपने हाथ रखा है वो अंदर जाना चाहिए। छाती का, चेस्ट के ऊपर का जो हाथ है वो थोड़ा फिर ऊपर ही फील होगा आपको, उससे लेवल जो है उसका ऊपर रहेगा। फिर से पेट भर के सांस लेना है और आहिस्ता आहिस्ता उसे छोड़ना है। फिर से पेट भर के सांस लेना है, डीप ब्रीथ करना है और फिर से सांसों को आहिस्ता आहिस्ता छोड़ना है। कितने मिनट तक करता था मैं ये? चार से पाँच मिनट तक मैं करता था। ये तब की बात मैं बता रहा हूँ जब मुझे अल्सरेटिव कोलाइटिस था।
ये प्राणायाम वगैरह कब करना है पता है ना आपको? सुबह, सुबह का समय, खाली पेट, तब ये करना होता है। एंड खुली हवा रही तो वेल एंड गुड। अगर घर में भी आप करें तो विंडो के पास करना या ऊपर छत पे आप कर सकते हो, या सबसे बेटर है आप गार्डन में कर सकते हैं। लेकिन हर बार पॉसिबल नहीं होता है हमें गार्डन में जाना जहाँ पे हम रहते हैं उस हिसाब से, तो आप घर पे भी कर सकते हो, लेकिन खुली हवा में। डीप ब्रीदिंग आप नीचे बैठकर कर सकते हो, या फिर आपको नीचे बैठने में तकलीफ हो रही है तो आप चेयर पे बैठकर भी इसे कर सकते हैं। ओके, बहुत सिंपल है। नेक्स्ट दो प्राणायाम मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, जो इतने पावरफुल है, इतने पावरफुल है, रामदेव बाबा जी भी कहते हैं कि दुनिया की 99% जो लाइलाज बीमारियां हैं ये दो प्राणायाम से ठीक हो जाती है, लाइलाज बीमारियां। और उनके पास बहुत सारे रिपोर्ट है लोगों के, बहुत सारे केस स्टडीज है उनके पास, उसके ऊपर ये सारी बात वो बताते हैं। तो वो जो दो प्राणायाम, उसमें से सबसे पहला प्राणायाम है दोस्तों, और वो है Anulome vilome pranayama, और दूसरा है Kapalbhati. तो पहले हम Anulome vilome pranayama के बारे में जानते हैं, इसके बेनिफिट्स क्या होते हैं, कैसे करते हैं, क्या सावधानियां आपको बरतनी है। अल्सरेटिव कोलाइटिस में मैंने क्या सावधानियां बरती थी और कितने समय तक करना ठीक है, उचित है, करना ही चाहिए, ऐसा कितना समय तक हमें करना ही चाहिए। तो Anulome vilome pranayama के सबसे पहले तो आपको बेनिफिट्स बता दूं दोस्तों। Anulome vilome pranayama करने से हमारे शरीर में जो सारी नाड़ियां होती है वो शुद्ध होने लगती है, उनके अंदर एनर्जी फ्लो बहने लगता है। Anulome vilome pranayama करने से हमारे शरीर का टेम्परेचर जो है वो बैलेंस में रहने लगता है। Anulome vilome pranayama करने से हमारे शरीर का एनर्जी लेवल बढ़ता है। आपको सिर दर्द वगैरह ये प्रॉब्लम तो आपको कभी नहीं होगी अगर आप रेगुलर Anulome vilome pranayama करते हो तो। और सबसे इंपॉर्टेंट जो इसका बेनिफिट मुझे महसूस हुआ दोस्तों, और सभी जगह पर बताया गया है अनुलोम Anulome vilome pranayama से संबंधित, कि जब आप Anulome vilome pranayama करना शुरू कर देते हो, इसकी प्रैक्टिस करना शुरू कर देते हो, तो आप आहिस्ता आहिस्ता आप खुद महसूस करेंगे कि आपका मन जो है स्थिर होने लगता है, शांत होने लगता है और खुश रहने लगता है। तो दोस्तों Anulome vilome pranayama कैसे करते हैं वो पहले मैं आपको बता दूं। Anulome vilome pranayama को नाड़ी शोधन प्राणायाम भी कहा जाता है, ओके, क्योंकि ये नाड़ियों से संबंधित है, इसे नाड़ी शोधन प्राणायाम भी कहते हैं। तो इसे कैसे करते हैं, तो इसे अलग-अलग तरीके से किया जाता है। बहुत सारे अलग-अलग, अगर आप गुरुओं के पास जाओगे, वीडियोस भी अगर आप देखोगे तो देखिए जैसे दो तीन प्रकार है। सबसे पहले देखो दोस्तों, कुछ लोग ऐसे करते हैं, अपने राइट हैंड की मुद्रा इस तरह से बनाते हैं और ये जो अंगूठा है इससे अपने राइट नोस्ट्रल को बंद करना है और लेफ्ट से एक बार गहरी सांस लेनी है और उसे बंद करना है और राइट से वो सांसें जो है छोड़नी है इस तरह से। फिर से राइट से लेना है, इसे बंद करना है और लेफ्ट से छोड़ देना है इस तरह से। ये पहला तरीका कुछ लोग ऐसा करते हैं। दूसरा तरीका है दोस्तों Anulome vilome pranayama करने का। अगर आपको स्पिरिचुअलिटी में और ज़्यादा बेनिफिट्स पाने हैं तो हाथों की मुद्रा जो है इस तरह से करते हैं। राइट, ये जो राइट हैंड का जो थंब है इससे नाक बंद करना है, ये जो दो उंगलियां है इससे यहाँ पे रखना है, दोनों बाहों के बीच में रखना है और लेफ्ट से सांस लेनी है और उसके बाद इसको यहीं पे पकड़ना है और राइट से अंगूठा निकाल देना है और सांसें छोड़नी है। फिर से उससे लेना है, उसे बंद करना है और लेफ्ट से छोड़ देना है। इस तरह से आपको करते रहना है। और सिंपल जो तीसरा तरीका है, तरीका मतलब ये एक ही है, हर एक के हर एक हर एक प्रोसेस के हर एक स्टेप्स के थोड़े अलग अलग बेनिफिट्स या, या जो है उसके एस्पेक्ट्स अलग अलग होते हैं। तो मैं सिंपली क्या करता था, जो आ, मैंने सीखा था इस तरह से मैं मुद्रा बनाता था, बनाता हूँ, मैं अभी भी करता हूँ। इससे राइट नोस्ट्रल बंद करना है और लेफ्ट से तीन बार सांसें अंदर मैं लेता था और इसे बंद करता था और राइट से दो बार में छोड़ देता था। फिर से राइट से दो बार तीन बार में लेना है और इसे बंद करना है और लेफ्ट से दो बार में छोड़ देना है। फिर से अपने लेफ्ट को बंद करना है, इस तरह से मैं करता था। मतलब इसको बंद करो, इससे तीन बार सांसें अंदर खींचो राइट नो, लेफ्ट नोस्ट्रल से, इसे बंद करो और इससे दो बार में छोड़ दो। इस तरह से सिंपल। इतना भी नहीं आपको आता है तो सिंपल है क्या करना, ऐसी मुद्रा करना, इससे आपको बंद करना है, इस तरह से आप कर सकते हो। ओके, जो आपको कंफर्टेबल लगे, ओके, उस तरह से आप कर सकते हो। मैं कैसे करता था ये मैंने आपको बता दिया, क्या क्या प्रकार से लोग करते हैं ये मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट जो है तीसरा बहुत बहुत पावरफुल दोस्तों, और वो है kapalbhati, kapalbhati pranayam. एक्चुअली प्राणायाम नहीं है वैसे तो, ये हठ योग की क्रिया है, लेकिन कपालभाति को सांसों के साथ किया जाता है और इसलिए इससे प्राणायाम कहते हैं। ओके, तो इसमें इसके बेनिफिट्स क्या होते हैं दोस्तों, इसके अगिनत बेनिफिट्स होते हैं कपालभाति के। सबसे पहले तो ये आपके पेट के जो है मेटाबॉलिज्म को बढ़ा देता है। आपके आप जो भी खाना खाते हो वो बहुत ही अच्छे से डाइजेस्ट होता है। आपका पेट जो है बहुत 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 जो है हेल्दी रहता है, इससे बहुत ही पावरफुल बन जाता है।
इसके पहले जो Anulome vilome pranayama मैंने बताया वो लगभग सभी लोग कर सकते हैं। हाँ, लेकिन अगर आपको कोई तकलीफ हो रही है तो आप डॉक्टरों की सलाह जरूर ले सकते हैं। चलिए kapalbhati की हम बात कर रहे हैं। तो kapalbhati अगर आप रेगुलर करते हो ना दोस्तों, तो इससे ये क्लीजिंग, बॉडी क्लीजिंग का काम करता है, अंदर से अंदर से बॉडी को क्लीन करता है। ऐसा कहते हैं कि जो व्यक्ति kapalbhati करता है लगभग 60% विषाक्त जो पदार्थ है वो सांसों के जरिए बाहर आते हैं, वो विषैले तत्व जो है बाहर सांसों के जरिए बाहर आ जाते हैं। हमारा शरीर बहुत बहुत शुद्ध रहता है। kapalbhati से हमारे शरीर का ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा होता है। और उसके बाद में आपको बता दूं दोस्तों, ये एसिडिटी एंड गैस की समस्या को कम कर देता है पूरी तरह से। तो इसे कैसे करते हैं, इसमें क्या करना होता है, सिर्फ नाक से सांसों को बाहर छोड़ना होता है। पेट को एक जर्क लगना चाहिए। जब आप सांसें बाहर छोड़ रहे हैं तो अपने आप पेट थोड़ा सा अंदर जाना चाहिए। झटके के साथ आपको सांसों को बाहर छोड़ना होता है, उसे अंदर नहीं लेना है। सांसों को वो अपने आप अंदर आ रही है तो ठीक है, लेकिन आपको खुद होकर सांसें अंदर नहीं लेनी है, इसे सिर्फ आपको बाहर छोड़ना होता है। कुछ इस तरह से मैं करके दिखाता हूँ। देखिए, अगर आप पूरी तरह से स्वस्थ है ना तो आप झटके के साथ बहुत आसानी से जोर से भी इसे, थोड़ा जोर से भी इसे कर सकते हैं अगर आपको आदत है और अगर आप पूरी तरह से स्वस्थ है तो कुछ इस तरह से, इस तरह से आप कर सकते हो। शायद मेरी सांसों की आवाज़ आपको माइक्स में आती होगी। सांसों को सिर्फ बाहर छोड़ना है, लेना नहीं है, बिल्कुल भी नहीं लेना है। ओके, कितने कितने वक्त करना है ये प्राणायाम आ, वो मैं आपको बताऊंगा बाद में। आ, पहले तो प्रोसेस बता दूं। ओके, तो इससे सिर्फ सांसें बाहर छोड़ना है, लेकिन जब आपको अल्सरेटिव कोलाइटिस की प्रॉब्लम है तो बहुत ही स्लो स्लो सांसों को बाहर छोड़ना है, ज़्यादा जोर नहीं देना है पेट के ऊपर। आप नीचे बैठकर, आप पद्मासन में बैठकर इसे कर सकते हो, Vajrasana में बैठकर आप इसे कर सकते हो। बिल्कुल सीधा बैठना है जब भी आप बैठकर इसे कर रहे हो तो। ओके, तो सांसों को बाहर छोड़ना है। शुरू में आपको दो तीन मिनट ही करना है, आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाइएगा इसे। ओके, मैं आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाते बढ़ाते मैं इसे 10 मिनट तक करता था, लेकिन बहुत स्लोली स्लोली इसका इसे बढ़ाना है, अपना स्टेमिना बढ़ाना है। ओके, और जो Anulome vilome pranayama था ना दोस्तों, वो मैं 15 से 20 मिनट करता था। अनुलोम विलोम प्राणायाम अगर आपको आपकी लाइलाज बीमारियों को दूर करना है तो 15 से 20 मिनट हर रोज Anulome vilome pranayama आप कीजिएगा, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, कोई तकलीफ नहीं होती है। हम्म, लेकिन जो kapalbhati है उसे बहुत स्लोली स्टार्ट करना है और आहिस्ता आहिस्ता अपना स्टेमिना बढ़ाते जाना है। kapalbhati कौन नहीं कर सकता? जिन्हें हड्डियों में बहुत प्रॉब्लम है, तकलीफ है, दर्द होता है, या फिर मिर्गी की किसी को समस्या है, या फिर किसी को भी आ, ये जो kapalbhati प्राणायाम करने से आ, पेट में तकलीफ महसूस होने लगती है तो रुक जाइए, ज़बरदस्ती नहीं करना है, अपनी डॉक्टरों की सलाह आप ले सकते हो। तो दोस्तों आ, ये जो प्राणायाम के बारे में मैंने आप लोगों को बताया, आपको ये वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना यार। बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है ये सारे वीडियोज़ बनाने में और आपको लाइक करने में और कमेंट्स करने में कुछ सेकंड का वक्त लगता है। अगर आप कमेंट्स करते हो, लाइक करते हो तो हमें भी प्रेरणा मिलती है और, और ज़्यादा ऐसे वीडियो बनाने की। वैसे तो मेरा जो ये चैनल है माइंड बॉडी एंड सोल से संबंधित किताबों की समरीज एंड वीडियोस मैं बनाता हूँ, तो हेल्थ से रिलेटेड मेरा ही खुद का हेल्थ का मैं अगर अनुभव आप लोगों के साथ शेयर करूँ तो वो ज़्यादा बेटर होगा और आप लोगों को भी बहुत हेल्प होगी। इसलिए मैं अल्सरेटिव कोलाइटिस से संबंधित कुछ ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो दोस्तों थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में एक बहुत पावरफुल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, शुक्रिया।